अब देखिए अगला, मैं ट्रायंगुलर फंक्शन का सिखाता हूँ आपको Fourier Transform लिखना। सिंपली एक सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर वेव पहले लूँगा मैं, कैसा लूँगा, सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर वेव, ठीक है। इसका क्या होगा Fourier Transform, F of T है, ये टी, इसको ले लेते हैं, मैं डायरेक्टली सिखाता हूँ, कोई वैल्यू लेके ही है ना। ये ले लेता हूँ सिक्स और ये ले लेता हूँ माइनस फोर टू फोर, ठीक है, minus four to four clearly. अब ध्यान से देखो, अभी आपने कहा रेक्ट का क्या होता है, सिंक फंक्शन होता है या सैम्पलिंग फंक्शन होता है, ठीक है। अब आपको मैंने कन्वोल्यूशन पे पढ़ाया था, अगर दो रेक्ट फंक्शन का जिनकी विड्थ सेम हो, अगर उनको मैं कन्वोल्यूशन करूंगा तो रिजल्ट कैसा आता है, ट्रायंगुलर वेव आता है। मतलब ये ट्रायंगुलर वेव कैसे आई होगी टाइम डोमेन में, दो रेक्ट फंक्शन का टाइम डोमेन में क्या कर दिया होगा, कन्वोल्यूशन। और अभी मैंने बताया कन्वोल्यूशन अगर टाइम डोमेन में करोगे तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में क्या होता है, मल्टीप्लीकेशन होता है। तो दो, एक रेक्ट फंक्शन का Fourier Transform सैम्पलिंग फंक्शन, दूसरे रेक्ट फंक्शन का भी Fourier Transform सैम्पलिंग फंक्शन, तो दोनों का जब मल्टीप्लीकेशन करोगे तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में क्या आएगा, सैम्पलिंग फंक्शन का स्क्वायर। तो ये याद रखो, ट्रायंगुलर फंक्शन का टाइम डोमेन में अगर लेते हो तो उसका फोरियर डोमेन में आपको हमेशा क्या मिलेगा, सैम्पलिंग फंक्शन का स्क्वायर, जबकि रेक्ट फंक्शन का क्या मिलता है, सैम्पलिंग फंक्शन। क्यों आता है मैंने समझा दिया, क्योंकि कन्वोल्यूशन करते हो टाइम डोमेन में दो रेक्ट का तब मिलता है ट्रायंगुलर, वहां मल्टीप्लीकेशन होगा, पहले रेक्ट का सैम्पलिंग फंक्शन दूसरे रेक्ट का भी सैम्पलिंग, दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या आ जाएगा, सैम्पलिंग फंक्शन का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखो इसको लिखते कैसे, मैं सीधे सीधे सिखा रहा हूं आपको। यहाँ पे भी आएगा एरिया, एम्पलीट्यूड में क्या आएगा, एरिया। इसका एरिया बताओ कितना होगा, ट्रायंगल का एरिया वन बाई टू, हाइट कितनी है सिक्स और विड्थ कितनी है एट, तो यहाँ पे आ जाएगा एरिया कितना, ट्वेंटी फोर। सैम्पलिंग फंक्शन का आपको क्या आएगा, स्क्वायर आएगा। सैम्पलिंग फंक्शन का क्या आएगा, स्क्वायर। अब आर्गुमेंट क्या होगा उस सैम्पलिंग फंक्शन का, वो लिखते हैं। ओमेगा तो आएगा, ओमेगा का फंक्शन ही होगा, ओमेगा इंटू वहां क्या होता था, विड्थ बाई टू होता था, रेक्ट का लिखते थे, यहाँ क्या होगा, विड्थ बाई फोर होगा। टोटल विड्थ यहां से यहां तक है, विड्थ कितनी है, माइनस फोर से फोर, एट है, यहां आएगा विड्थ बाई फोर, यहां क्या आता है हमेशा याद रखो विड्थ बाई फोर, ट्रायंगुलर के केस में विड्थ बाई फोर होता है, वहां के केस में विड्थ बाई टू होता है, वहां केवल सैम्पलिंग फंक्शन होता है, यहाँ सैम्पलिंग फंक्शन का स्क्वायर सिंपली। तो यहाँ आ जाएगा सैम्पलिंग फंक्शन का square omega into width by two, width by four, total width is eight, eight by four करोगे तो क्या आ जाएगा टू। तो ये रिजल्ट आता है इसका ट्वेंटी फोर सैम्पलिंग फंक्शन का square two into what, omega, simply, ठीक है।
तो यहाँ से आप लिखना सीख सकते हो। और अगर शिफ्टेड यही आ गया, ये सिमेट्रिक है तभी ऐसा लिख सकते हो। सिमेट्रिक मतलब जैसा लेफ्ट में वैसा राइट में, जैसा रेक्ट में था। अगर यही एसिमेट्रिक आ जाए तो शिफ्टिंग आप अप्लाई कर दोगे कि ट्रायंगुलर वेव कितना शिफ्ट हुई होगी। पहले उसको सिमेट्रिक रखो विड्थ बना के, फिर शिफ्टिंग की प्रॉपर्टी लगा दो, आपको क्या मिल जाएगा आंसर। जैसे मैं कहूँ, मैं एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, उसी से आप सीख जाओगे। जैसे मैं कहूँ सिंपली ये मैंने ले लिया, क्या है ये फोर पॉइंट है, मान लो ये टू है, ये पॉइंट क्या है सिक्स है, ये क्या है आपका है एट। इसका लिखना है आपको Fourier Transform. तो ये एक ट्रायंगुलर वेव है, इसकी पहले विड्थ निकाला करो। विड्थ कितनी है इसकी टू टू सिक्स, कितनी विड्थ है फोर। अगर ये ट्रायंगुलर वेव सिमेट्रिकली प्लेस करना हो अबाउट वाई एक्सिस, तो विड्थ का आधा पोर्शन लेफ्ट में होगा, आधा पोर्शन राइट में। टोटल विड्थ इज फोर, तो लेफ्ट में कहां से कहां होगा, माइनस टू से जीरो होगा, राइट में कहां से कहां होगा, जीरो टू टू, ताकि दोनों क्या हो जाएं, सिमेट्रिक हो जाएं about what, Y axis. Minus two to two, four width को अगर इक्वली प्लेस करना हो तो माइनस टू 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 हो जाएगा, ठीक है, सिंपली। तो अगर वो माइनस टू से टू प्लेस होता तो क्या लिखते, एरिया लेते, चाहे माइनस टू से इसे टू प्लेस करो चाहे टू टू सिक्स, ये एरिया तो ट्रायंगल का कितना आएगा, one by two into width four into height क्या आएगा एट। तो एरिया आ गया इनटू सैम्पलिंग फंक्शन का square omega into width by क्या आता, width by two, width is four, width by four, width is four by four कितना आता वन। ये आता कब, जब यही ट्रायंगुलर वेव प्लेस्ड होती माइनस टू से टू के बीच में, सिमेट्रिकली प्लेस्ड होती अबाउट वाई एक्सिस। लेकिन ये क्या हो गई है, ये माइनस टू से टू पे होती तो ये आता, माइनस टू से कहां कर दिया गया, इसको राइट साइड शिफ्ट कर दिया गया, तभी तो इधर आई टू से सिक्स, तो माइनस टू वाला पॉइंट टू पे पहुंच गया और टू वाला पॉइंट कहाँ पहुंच गया, सिक्स पे पहुंच गया। मतलब माइनस टू वाला टू पे पहुंचा तो कितने अमाउंट की राइट साइड शिफ्टिंग हुई, फोर की। माइनस टू से two, minus two plus four करोगे तब आएगा टू। फोर अमाउंट की अगर इनपुट सिग्नल में राइट शिफ्टिंग कर दूं तो कैसा एक्सपोनेंशियल आता है, निगेटिव एक्सपोनेंशियल। टी की जगह टी माइनस फोर रखोगे तब जाके राइट साइड शिफ्ट होगा फोर अमाउंट से, तो कौन सा एक्सपोनेंशियल आएगा, ई की पावर माइनस जो ओमेगा। जितने की शिफ्टिंग राइट की है कितने अमाउंट की, फोर, तो यहाँ आ जाएगा टी नाट की वैल्यू फोर। तो ये आपका आंसर हो जाता है किसका, इसका, सिंपली, है ना। तो इस तरह से आप किसी भी शिफ्टेड ट्रायंगुलर वेव का भी लिख सकते हो इन टर्म्स ऑफ सैम्पलिंग। आएगा सैम्पलिंग फंक्शन का स्क्वायर, बस शिफ्टेड की वजह से क्या आ जाएगा, एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन आ जाएगा, ई की पावर माइनस जे ओमेगा या ई की पावर जे ओमेगा टाइप का, ठीक है। <clears throat> तो ट्रायंगुलर और इसका मैंने आपको लिखना सिखा दिया। अब अभी मैंने कहा था एक डुअलिटी प्रॉपर्टी, क्या होती है डुअलिटी प्रॉपर्टी? अगर रेक्ट का मैंने सिंक फंक्शन लिया या सैम्पलिंग फंक्शन लिया, कहां पे आपका, किस डोमेन में आपका लिया मैंने, ओमेगा डोमेन में, तो अगर सिंक फंक्शन या सैम्पलिंग फंक्शन टाइम डोमेन में ले लूं तो आपको दूसरे डोमेन में क्या मिलेगा, रेक्ट फंक्शन। और rect function kind of low pass filter होता है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं फिल्टर में, इसीलिए फिल्टर के क्वेश्चन जब देखोगे कई बारी आप एफ किसके टर्म में दिया होता है, सैम्पलिंग फंक्शन या सिंक फंक्शन के टर्म में आपको गिवन होता है, तो इसलिए उसका रेक्ट फंक्शन बनता है ओमेगा डोमेन में। और फिल्टर किस डोमेन में डील करते हो, ओमेगा डोमेन में डील करते हो, तो वहाँ बार बार रेक्ट फंक्शन आता है, क्योंकि लो पास फिल्टर की कैरेक्टरिस्टिक देखोगे तो जस्ट लाइक रेक्ट फंक्शन ही होता है, माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी तक होता है, जहाँ ओमेगा सी उसकी क्या होती है, कट ऑफ फ्रीक्वेंसी होती है। इसीलिए सिंक फंक्शन का कैसे लिखेंगे तो ध्यान दो, अभी मैंने एक बताया था प्रॉपर्टी डुअलिटी, एफ टी का Fourier Transform अगर एफ ऑफ ओमेगा हो तो एफ ऑफ टी, अगर ओमेगा को टी कर दें तो टी हो जाएगा क्या, ओमेगा, लेकिन माइनस ओमेगा होगा, ठीक है। इसको कहते हैं डुअलिटी प्रॉपर्टी। अब ध्यान से देखो, डुअलिटी प्रॉपर्टी लगा के मैं रेक्ट फंक्शन लिखता हूँ ओमेगा डोमेन में। पहले मैं टाइम डोमेन में एक रेक्ट फंक्शन ले लेता हूँ, सपोज क्या, माइनस ओमेगा सी से प्लस ओमेगा सी तक क्या ले लिया मैंने, इसका एम्पलीट्यूड मान लो कैपिटल ए ले लिया, ये टाइम डोमेन में है, एफ टी है, ठीक है, this is F T called as F T T. इसका अगर मुझे लिखना हो क्या, Fourier Transform in omega domain क्या होगा बताओ, एरिया कितना आएगा इसका, width is two omega C, height is a, two into A into omega C, ये इसका एरिया हो जाएगा। इनटू सैम्पलिंग फंक्शन, आप ये सिमेट्रिक है तो कुछ करने की जरूरत नहीं, omega into width by two, omega into width by two कितना हो जाएगा, omega C, two omega C width है बाई टू करोगे कितना आ जाएगा, ओमेगा सी कोई कांस्टेंट होगा, minus two to two, minus one two one, तो ओमेगा सी कांस्टेंट है, ओमेगा फंक्शन है टाइम का, ठीक है, ये आ जाता। अब डुअलिटी प्रॉपर्टी क्या कहता है, यही क्या है आपका एफ ऑफ ओमेगा है और ये क्या है एफ टी। अगर मैं एफ ऑफ ओमेगा को कहाँ लाऊं, टाइम डोमेन में लाऊं, तो मैं उसको क्या लिखूंगा, F of T. F of T कहाँ, ओमेगा जहां जहां आया है वहां टी ले लो, तो क्या आ जाता है ये two A omega C into sampling function of omega की जगह टी आ जाता, इंटू क्या आ जाता, ओमेगा सी आ जाता। अगर यहां आ गया ये तो इसका Fourier Transform क्या होगा, two pi into F of what, minus omega. F T को एफ ऑफ माइनस ओमेगा से रिप्लेस कर दो और टू पाई से मल्टीप्लाई कर दो, तो एफ टी क्या है, minus omega C to omega C A, ये टी है, टी एक्सिस को मैंने क्या कर दिया, ओमेगा एक्सिस पहले कर दिया, तो ये आ गया एफ ऑफ ओमेगा, यही इसको मैंने क्या ले लिया, एफ ऑफ ओमेगा ले लिया, ठीक है। अब आप एफ ऑफ ओमेगा टी को केवल ओमेगा से रिप्लेस कर दो, एफ ऑफ ओमेगा आ जाएगा। और एफ ऑफ माइनस ओमेगा कैसे निकालते हैं, अगर किसी को माइनस वन से स्केलिंग कर दो तो क्या करते हैं, मिरर इमेज ले लेते हैं अबाउट वाई एक्सिस, तो इसकी मिरर इमेज लोगे तो इधर वाला पोर्शन इधर चला जाएगा, इधर वाला इधर, ये सिमेट्रिक है तो एफ ऑफ माइनस ओमेगा करने पे भी कोई चेंज आएगा क्या, इसको ये इवन सिग्नल है एफ ऑफ ओमेगा, तो एफ ऑफ माइनस ओमेगा भी क्या आएगा, सेम आएगा। ये मिरर इमेज लोगे तो राइट में यही आ जाएगा, इसकी मिरर इमेज आएगी यही आ जाएगा, तो एफ ऑफ माइनस ओमेगा भी क्या होगा, यही होगा। एफ ऑफ माइनस ओमेगा का ये प्लॉट है, इसमें टू पाई से मल्टीप्लाई करोगे तो जहां जहां एम्पलीट्यूड ए है वहां वहां क्या आ जाएगा, टू पाई इंटू ए आ जाएगा, यहां क्या आ जाएगा, two pi into A simply, ठीक है। अब देखो इस, ये क्या है, एक कांस्टेंट है एक तरह से, तो मैं लिखता हूं sampling function of omega c into t, ठीक है। यहां पे कितना आ जाएगा Fourier, two A omega C को उधर डिवाइड कर देता हूं तो amplitude A into two pi divided by two A into omega C आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा, two A into omega C divided by two A into omega C कितना आ जाएगा, पाई अपान क्या आ जाएगा आपका, यहाँ एम्पलीट्यूड क्या आ जाएगा, ध्यान से देखो, two A two A cancel हो जाएगा, पाई अपान क्या आएगा, ओमेगा सी आएगा। और ये कहाँ से कहाँ तक होगा, माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी तक होगा ओमेगा डोमेन में, ठीक है। ये Fourier Transform हो जाएगा sampling function of omega c into t. इसको मैं और मॉडिफाई करता हूं जिसको आपको याद रखना है। इसको क्या लिखूंगा मैं, sine of omega c t upon omega c t, यही तो होता है सैम्पलिंग फंक्शन। उसका Fourier Transform कितना आया, एक रेक्ट फंक्शन आया, कहां से कहां, ओमेगा सी से ओमेगा सी तक, पाई बाई ओमेगा सी। अब देखो ध्यान से, ओमेगा सी, ओमेगा सी को उस तरफ ले जाएं क्योंकि ये कांस्टेंट है तो ये ओमेगा सी से वहां मल्टीप्लाई करेगा, यहाँ वन बाई ओमेगा सी है, उधर जाएगा तो क्या करेगा, ओमेगा सी से मल्टीप्लाई करेगा यहाँ पे, है ना। दोनों तरफ या तो ओमेगा सी ओमेगा सी से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ omega c omega c cancel, यहाँ ओमेगा सी आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं लिखूं sine omega c t upon t का Fourier Transform क्या होगा, तो आपका आएगा ओमेगा सी से मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा क्या, पाई माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी ओमेगा डोमेन में आ जाएगा, ठीक है। अब इसी पाई को मैं पाई से दोनों तरफ से डिवाइड कर दूं तो आप ये याद रखो sine omega c t upon pi t का Fourier Transform क्या आएगा, सिंपली पाई से दोनों तरफ डिवाइड कर दिया, यहाँ भी वन अपान पाई, यहाँ वन अपान पाई करोगे तो pi into one upon pi one आ जाएगा, माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी ओमेगा, यही आपका लो पास फिल्टर बनता है क्या, दिस। तो आप ये याद रखो, मैं डिजिटल जब डिस्क्रीट वाला बताऊंगा तो भी वहां बताऊंगा, sine omega c t upon pi t, वहां आ जाएगा टी की जगह n, sine omega c n upon pi n का Fourier Transform यही आएगा, एज इट इज आएगा one from minus omega c to omega c. यहाँ sine omega c t into pi t का क्या आया, माइनस ओमेगा सी से omega c one, otherwise zero. वहां पे sine omega c n upon pi n का भी टी को एन से रिप्लेस कर दो, सेम Fourier Transform आएगा। लेकिन वो Fourier Transform क्या होता है, डिस्क्रीट डोमेन में पीरियोडिक, जो माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी के बीच आएगा वो टू पाई से बार बार पीरियोडिक होगा, तो यहाँ भी आएगा, फिर टू पाई बाद फिर आएगा, फिर टू पाई बाद फिर आएगा, इधर भी माइनस टू पाई बाद फिर आएगा, इधर भी माइनस फोर पाई बाद फिर आएगा, वो रिपीट करेगा। लेकिन ओरिजिनल वाला बीच वाला यही होगा, वहां पे भी sine omega c n upon pi n का Fourier Transform. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखो आप। इसको मैं यूज करके अभी क्वेश्चन आपको एग्जाम में आए हुए सॉल्व करके दिखाऊंगा। देखो अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक इसी पे मैं डिस्कस करने जा रहा हूं, यही जहां से क्वेश्चन अभी रिसेंटली आ रहे हैं, ठीक है। तो सैम्पलिंग फंक्शन अगर टाइम डोमेन में लोगे तो रेक्ट आएगा। आप किसको याद रखो, sine omega C t upon pi t का क्या होता है, माइनस ओमेगा सी से omega C one, sine omega C t upon t ये सैम्पलिंग फंक्शन के टाइप का है, पाई टी अपान पाई टी है ना, उस फॉर्म का, ठीक है। तो आप देखिए ध्यान से, एक मैं क्वेश्चन कराता हूं। एक्स टी आपका गिवन है sinc function, suppose sinc t है, एस टी गिवन है आपका सिंक टू टी सपोज, और मैंने कहा वाई टी फाइंड आउट करो, sinc t convolution sinc two t, S t convolution क्या होगा। अब सिंक का कन्वोल्यूशन करोगे, वन बाई टी टाइप का फंक्शन है, तो टाइम डोमेन से जब एनालिसिस करोगे तो आपकी एनालिसिस कंप्लीट नहीं हो पाएगी। तो यहाँ फोरियर डोमेन बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, बड़े ईजिली आप इन दोनों का कन्वोल्यूशन कर दोगे, किससे, फोरियर डोमेन से। तो वाई टी क्या है आपका बताओ, एक्स टी कन्वोल्यूशन क्या है, एच ऑफ टी है, और X t convolution h of t का Fourier Transform वाई ओमेगा क्या होगा, x of omega into h of omega. Simply अगर एक्स टी का एक्स ओमेगा है, ये कन्वोल्यूशन है, convolution in time domain results into multiplication in omega domain. अब ये बताओ सिंक टी का Fourier Transform क्या होगा। अभी मैंने आपको बताया था सिंक टी कैसे लिख सकते हो, साइन पाई टी अपान क्या, pi t. Sinc two t कैसे लिख सकते हो, sine pi into two t upon pi into two t. अभी मैंने बताया अगर sine omega C t upon pi t होता तो आप कहां से कहां तक रेक्ट फंक्शन आता, माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी के बीच में वन यूनिट का आता रेक्ट फंक्शन। तो यहां देखो ओमेगा सी की जगह क्या आ गया, pi sine omega C t upon pi t, तो यहां माइनस पाई से पाई के बीच में क्या आएगा, एक रेक्ट फंक्शन आएगा ओमेगा डोमेन में। इसको मैंने क्या लिख लिया, एक्स ऑफ ओमेगा। इसका कितना आएगा बताओ, अगर ध्यान से देखो इसको वन बाई टू को मैं बाहर कर दूं तो साइन टी के साथ क्या है, ओमेगा सी होता है, यही टी के साथ, टी के साथ कितना है, टू पाई है, इसी को हम लेते हैं ओमेगा सी। तो sine omega C t upon pi t है, लेकिन वहां एम्पलीट्यूड में कितने से मल्टीप्लाई कर दिया, वन से। तो केवल अगर इतने का Fourier Transform लिखना होता तो मैं क्या लिखता, माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी के बीच में, ओमेगा सी की वैल्यू क्या है, क्या होती है, कोफिशिएंट ऑफ टी, टी का कोफिशिएंट कितना है, two pi, minus two pi से टू पाई, वन आता अगर ये होता, लेकिन वन बाई टू से बाहर मल्टीप्लाई कर दिया तो दोनों तरफ वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, वन को वन बाई टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। सिंपली इसका फोरियर इतना आ गया, इसका फोरियर इतना आ गया, तो वाई ओमेगा कितना आएगा, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन। दो रेक्ट फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन करोगे कोई रेक्ट फंक्शन ही आएगा। आप ध्यान से देखो, माइनस पाई से पाई ये वन है, ये माइनस पाई से पाई तो वन बाई टू है, लेकिन ये माइनस पाई से माइनस टू पाई एग्जिस्ट करता है, पाई से टू पाई, लेकिन पाई से टू पाई और माइनस पाई से माइनस पाई टू पाई में ये क्या है, जीरो, तो प्रोडक्ट क्या आएगा, जहां एक भी दो चीजों का प्रोडक्ट कर रहे हो, एक भी चीज जीरो हो गई तो प्रोडक्ट क्या आएगा, जीरो आएगा। तो इन दोनों का प्रोडक्ट कहां से कहां एग्जिस्ट करेगा, केवल माइनस पाई से पाई तक एग्जिस्ट करेगा। और क्या होगा प्रोडक्ट, इसका वैल्यू माइनस पाई से पाई वन है, इसका वैल्यू माइनस पाई से पाई वन बाई टू है, तो कितना आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा, सिंपली इतना आ जाएगा, ठीक है। तो जो स्मॉलर विड्थ होगी उसी विड्थ वाला रेक्ट फंक्शन आएगा, हायर विड्थ वाला नहीं आएगा। तो अब ध्यान दो, कई सिंक फंक्शन होते हैं, कन्वोल्यूशन करते हैं, sinc t plus convolution with sinc two t, convolution with sinc three t, convolution with sinc four t. तो कन्वोल्यूशन करते हैं तो टाइम ओमेगा डोमेन क्या होता है, रेक्ट फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन, और कई सारे रेक्ट फंक्शन का मल्टीप्लीकेशन करोगे हमेशा रेक्ट फंक्शन ही आएगा। और कौन सा रेक्ट फंक्शन आएगा, जिसकी विड्थ सबसे स्मॉलर होगी, क्योंकि उसके आउटसाइड वो जीरो हो जाएगा, तो बाकियों का प्रोडक्ट क्या आएगा, हमेशा जीरो ही आएगा। तो यहाँ पे भी देखो इन दोनों का प्रोडक्ट कहाँ एग्जिस्ट किया, जो स्मॉलर विड्थ थी माइनस पाई से पाई। अगर इसी तरह से एक होता माइनस थ्री पाई से थ्री पाई, इन तीनों का प्रोडक्ट कहाँ एग्जिस्ट करता, केवल माइनस पाई से पाई के बीच में। तो ओवरऑल ओमेगा डोमेन में क्या आ गया, एक रेक्ट फंक्शन ही आएगा। अगर कितने भी सारे सिंक को हम क्या करेंगे, कन्वॉल्व। और रेक्ट फंक्शन का इनवर्स Fourier Transform क्या होता है, सिंक फंक्शन होता है इन टाइम डोमेन। मतलब इससे क्या आपने सीखा कि कई सारे सिंक फंक्शन का अगर हम कन्वोल्यूशन करेंगे, result will be a single sinc function हमेशा, चाहे दो का करो, चाहे तीन का करो, चाहे चार का करो, कितने भी सारे सिंक कर लो, उनका फोरियर डोमेन में रिजल्टेंट केवल एक रेक्ट फंक्शन आएगा और उसका इनवर्स हमेशा क्या होगा, आपका एक सिंगल सिंक फंक्शन आएगा। इसका इनवर्स निकालो क्या होता है, अगर माइनस ओमेगा सी से ओमेगा सी वन है अगर फोरियर डोमेन में, तो आपका क्या आता था, sine of omega C t, omega C की वैल्यू कितनी है, pi, omega C, sine of omega C की value pi, t upon pi t, omega C t upon pi t. लेकिन कब, जब यहाँ एम्पलीट्यूड वन होता था, यहाँ एम्पलीट्यूड वन बाई टू हो गया, तो यहाँ वन बाई टू से क्या कर दो, मल्टीप्लाई। इसको अगर आप लिखना चाहोगे तो ये क्या लिखा हुआ है, sine pi t upon pi t one by two, या सिंक फंक्शन लिख सकते हो, सिंक ऑफ टी लिख सकते हो कि नहीं। तो क्या आया, सिंक टी और सिंक टू टी का रिजल्ट भी क्या आया, एक सिंक फंक्शन ही आएगा, हमेशा ऐसा होगा। मैं तीन सिंक फंक्शन का करूं तब भी सिंक आएगा, चार का करूं ओवरऑल रिजल्ट सिंक ही आएगा। क्यों? क्योंकि ओमेगा डोमेन में सारे रेक्ट होंगे और कई सारे रेक्ट का मल्टीप्लीकेशन हमेशा सिंगल रेक्ट होगा। और वो कौन सा रेक्ट होगा, जो स्मॉलर विड्थ का होगा। मतलब अब एक चीज और ध्यान रखो, मैं कहूं sinc t convolution with sinc two t, convolution with sinc three t, convolution with sinc four t, तो सबसे स्मॉलर विड्थ वाला कौन होगा, जिसका ओमेगा सी सबसे कम होगा, उसी की विड्थ सबसे स्मॉलर होगी। तो ओवरऑल कौन सा सिंक फंक्शन आएगा, जिसका ओमेगा सी सबसे कम आएगा, वही रिजल्ट में आएगा। यहाँ क्या आया, सिंक टी आया, सिंक टू टी नहीं आया। अगर यहाँ सिंक थ्री टी लेते हैं और कन्वोल्यूशन में तो भी रिजल्ट सिंक टी आता। तो वो वाला सिंक फंक्शन रिजल्ट में आएगा जो सबसे क्या होगा, स्मॉलर विड्थ वाला सिंक फंक्शन होगा। जैसे मैं कहूँ sinc t convolution with Sinc two t convolution with sinc n t, कुछ भी हो, एन जहां ग्रेटर देन वन है, three t dot dot dot. तो इसमें सबसे स्मॉलर कौन है, जिसका ओमेगा सी यहाँ सबसे कम है, इसका सबसे कम है वन, तो ओवरऑल रिजल्ट सिंक टी ही आएगा, ठीक है। जो स्मॉलर विड्थ वाला सिंक फंक्शन होगा सिंक टी, जिसका ये वाला पोर्शन, ये एम्पलीट्यूड सबसे कम होगा, टी का कोफिशिएंट सबसे कम होगा। यहाँ पे जो फंक्शन है, जो इसका एम्पलीट्यूड होगा वो कुछ कांस्टेंट चेंज हो सकता है। जैसे यहाँ पे वन की जगह वन बाई टू आ गया, यहाँ वन की जगह वन बाई टू, तो यहाँ हो सकता है टू बाई थ्री आ जाए, वन बाई फोर। लेकिन फंक्शन टी डोमेन में कैसा होगा, जो सबसे स्मॉलर विड्थ वाला सिंक फंक्शन होगा वही ओवरऑल रिजल्ट होगा। ये याद रखो, ये चीज़ आपको बहुत काम आएगी फिल्टरिंग करने में भी सिंपली, ठीक है। इसीलिए ये मैंने डिस्कस किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक एक नंबर के क्वेश्चन आपको आते रहते हैं, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन उठा के देखते हैं एग्जाम के सीधे सीधे, वहां से जो इंपॉर्टेंट पोर्शन था मैंने डिस्कस कर लिया, sinc function, rect function, triangular function कैसे सीधे सीधे लिखते हैं वो मैंने डिस्कस कर लिया। अब।